नमस्ते, मैं हूँ देव दृष्टिकोण प्रोडक्शन से और आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। आज हम बात करेंगे एडिसन के बारे में। ये आपके सामने जो वीएसटी खुला हुआ है और देखेंगे इसके कुछ कूल फीचर्स। इसका पहला फीचर आप ऑलरेडी देख चुके हैं नॉइज रिमूवल वाले लेक्चर में। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो आप सीरीज में जाके चेक कर सकते हैं। यहां मेरे सामने है एक ऑडियो क्लिप, फीमेल वोकलिस्ट की है, आइए सुनते हैं।
I can breathe.
Nice. तो आइए देखते हैं एडिसन से हम इसके साथ क्या कर सकते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे मेरा हाथ यहां पर जा रहा है माउस, और जैसे ही लेफ्ट टॉप पे आया, ये जो पॉइंटर है मेरे माउस का, ये हाथ में कन्वर्ट हो जाता है। इस पे क्लिक किया, बहुत सारी ऑप्शंस हैं। मैं यहां जा रहा हूं एडिट सैंपल, इस पे किया क्लिक और एडिसन के अंदर वही सैंपल आ गया।
I can breathe.
Okay, तो सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूं, ये टूल बना हुआ है आप देख रहे हैं, इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा और यहां से मैं जाता हूं रिवर्स। मैंने वो ऑडियो रिवर्स कर दी है, ये मैं सिलेक्ट करके रिमूव कर देता हूं। डिलीट का बटन थोड़ा और हटाया, ठीक है, सुनते हैं। ओके, इस चैनल के अंदर ये है ऑडियो। अब मैं क्या करने वाला हूं, एक रिवर्ब ऐड करूंगा और रिवर्ब भी बहुत ज्यादा साइज बढ़ा दिया है मैंने, वेट भी बहुत ज्यादा बढ़ा दिया है, सुन के देखते हैं। नाइस। अब मैंने क्या किया, एक और एडिसन लूंगा सेम चैनल के अंदर, और दोनों एडिसन मैंने आमने सामने रख दिए हैं। अब बहुत ही सिंपल चीज है, ध्यान से देखिएगा। मैं क्या करने वाला हूं, एक को करूंगा रिकॉर्ड और दूसरे को करूंगा प्ले। रिकॉर्ड, प्ले, स्टॉप। ठीक है, वो रिकॉर्ड हो गई। जो इधर प्ले हुआ था वो इधर रिकॉर्ड हो गया विद रिवर्ब, क्योंकि मैंने बीच में रिवर्ब ऐड कर दी थी। अब मैं क्या करने वाला हूं, वापस से इस टूल वाले आइकॉन के ऊपर गया, इस पे क्लिक किया और वापस से मैंने कर दिया रिवर्स। वो वापस उल्टा हो गया है।
I can breathe.
आप देख रहे हैं कूल फीचर हो गया है। अब मैं क्या करने वाला हूं, ये मेरी ड्रैग एंड ड्रॉप की ऑप्शन है, इस पे मैंने क्लिक किया, पकड़ के रखा हुआ है, ये मेरे हाथ में आ गया है, जहां मैंने छोड़ा वहां पर आ गया। पूरा जूम करूंगा और ऑडियो को एक दूसरे से मैच करूंगा। ये मैच कर दी है और यहां से मैंने इसे काटा और राइट क्लिक से कर दिया रिमूव। आइए सुनते हैं क्या इफेक्ट बना है।
I can breathe.
I can breathe.
तो आप देख रहे हैं क्या कूल चीज बनी है। अब हम देखेंगे एडिसन का दूसरा कूल फीचर। ये मैंने उड़ा दिया, यहां जाता हूं किसी और नंबर में गए चैनल में और यहां पर मिक्सिंग चैनल में गए और यहां पर मैंने जाके लिया है फिर से एक एडिसन। ड्रम्स में जाते हैं, किक्स में जाते हैं, कोई एक किक लेंगे। चलिए किक ली, ड्रैग एंड ड्रॉप एडिसन के अंदर, ठीक है, राइट। अब बिल्कुल आखिरी में मैंने थोड़ा सा पकड़ के सिलेक्ट किया और क्या कर रहा हूं मैं, कंट्रोल सी कंट्रोल we. आप देख रहे हैं थोड़ा सा वहां पे पेस्ट हो गया है वो खाली सी जगह। मैं control V V V V दबाता जा रहा हूं और वो जगह बनती जा रही है, आप देख रहे हैं। मैं क्या करूंगा, कंट्रोल we दबा के ही रखूंगा। काफी खाली जगह बन गई है। इसे मैंने सिलेक्ट किया, control C control V control V control V. अब बहुत ज्यादा जगह मैंने यहां पे बना दी है खाली। ओके, अब मैं क्या करने वाला हूं, ये है मेरी किक, राइट, और आगे है खाली जगह। इस खाली जगह को मैं कर रहा हूं सिलेक्ट, सिंपल मेरे माउस के लेफ्ट क्लिक से। और ध्यान दीजिए यहां पर लिखा है रन। अगर आप हिंट पैनल में जाते हैं आप वहां पढ़ेंगे, वहां लिखा है रन स्क्रिप्ट। इसमें मैंने किया क्लिक, बहुत सारी ऑप्शंस हैं जिसमें मैं जाऊंगा जनरेशन, क्योंकि मैं जनरेट करने वाला हूं एक साइन वेव, साइन जनरेटर। इस पे मैं करता हूं क्लिक, आपके सामने है ये ऑप्शन। मैं क्या करने वाला हूं, एक सब बेस क्रिएट करूंगा जिसकी फ्रीक्वेंसी लोअर साइड होगी ऑब्वियसली। um, रखते हैं 50 55 हर्ट्ज, 45 हर्ट्ज रखते हैं। चलिए, फेज हम नहीं छेड़ रहे हैं, फेज क्या है वो हम आगे जाके पढ़ेंगे। वॉल्यूम, किक का वॉल्यूम अगर हम वन लेके चलें तो इसे थोड़ा सा हम कम रखते हैं वन से। चलिए पॉइंट एट समथिंग कुछ कर दिया है। रन, जैसे मैंने रन पे क्लिक किया आप देख रहे हैं यहां पर एक साइन वेव आ गई है, इसे सुनते हैं। ठीक है, एक सब बन गई है। अब मैं क्या करने वाला हूं, इसे मैंने किया यहां से जूम, डबल क्लिक किया, सिलेक्शन हट गई। अब मैं देख रहा हूं, ये बिल्कुल ध्यान से देखने वाली चीज है। जूम किया, क्रेस्ट ट्रफ, क्रेस्ट ट्रफ, ये यहां से यहां मैं कर दूंगा सिलेक्ट करके डिलीट। इसे और जूम करेंगे, स्क्रॉल करके, आप देख रहे हैं। मैं एक्चुअली मैं क्या चाहता हूं, मेरी किक और जो मैंने सब जो बनाई है वो आपस में बिल्कुल मैच हो जाए, एकदम साइन वेव परफेक्ट बन जाए, ताकि बीच में क्लिक की साउंड ना आए। ये थोड़ा और सिलेक्ट किया, डिलीट, थोड़ा और सिलेक्ट किया, डिलीट, ये थोड़ा अभी भी यहां पर है, इसे भी सिलेक्ट किया, डिलीट। अब सुनते हैं क्या चीज बनी है। स्टॉप किया, अगर आपके स्पीकर्स के साथ कोई सब वूफर लगा हुआ है या फिर हेडफोन की अच्छी बेस है तो आप सुन सकते हैं ये एक सब किक बन गई है। पहले किक कैसी थी और अब कैसी बन गई है, लेकिन आप देख रहे हैं यहाँ पे जाके क्लिक की साउंड देता है वो टुक। तो इस टुक को क्या करेंगे हम, थोड़ा सा मैंने एंड वाला सिलेक्ट किया, वापस यहाँ क्लिक किया और मैंने कर दिया फेड आउट। वो फेड आउट हो गई है, डबल क्लिक, सिलेक्शन हटी, स्टॉप। अब सुनते हैं, नाइस। ड्रैग एंड ड्रॉप, पकड़ा, यहाँ जाके मैंने छोड़ दिया है। जूम करेंगे तो आप देख रहे हैं सब किक। आप किसी भी किक के साथ इसे मर्ज कर सकते हैं, अपनी टेस्ट के हिसाब से 50 हर्ट्ज, 60 हर्ट्ज कुछ भी कर सकते हैं। और एक और चीज भी कर सकते हैं, दूसरा फीचर, जैसे मैं क्या करने वाला हूं, वापस ये आखिरी खाली जगह, इसको मैंने किया select, control C, copy paste, control V मैं दबा के रख रहा हूं लगातार। ये चीज, ये फिलहाल जो मैं आपको बताने वाला हूं ये म्यूजिक प्रोडक्शन में I don't know कि ये आ, काम की चीज होगी या नहीं, लेकिन साउंड डिजाइन में काम की जरूर होती है। कैसे मैंने इतना सा एरिया सिलेक्ट किया, रन पे क्लिक किया, जनरेशन, वापस मैं साइन जनरेट कर रहा हूं और मैं यहां पर फ्रीक्वेंसी जो 20 से बीस हजार हर्ट्ज आपको मालूम ही है जो ऑडिबल होती है, मैं यहां पर रखने वाला हूं एट थाउजेंड। ट्राई करते हैं। अब यहां पर एक आपको दिख रहा है एक साइन वेव बन गई है। अगर मैं जूम करके आपको दिखाऊंगा तो ये एक साइन बनी है। जो लोग हेडफोन पे सुन रहे हैं, मैं पहले ही आपको बता दूं वॉल्यूम कम कर लो क्योंकि ये आपको कान में परेशान कर सकता है। ये मैंने एक्चुअली क्या चीज बनाई है, वॉल्यूम कम करके सुनिए, मैं प्ले करने वाला हूं। जिन, जिन्होंने वॉल्यूम कम नहीं किया था उनको मैं सॉरी बोलूंगा क्योंकि ऑब्वियसली कान के पर्दे हिलाने वाली ये चीज़ है। ये कब हमें काम आता है, जब कोई सीरियल या मूवी के बैकग्राउंड स्कोरिंग में हमें दिखाते हैं कि बॉम्ब फट रहा है या कोई ऐसा सीन है कि हीरो ने विलेन को चांटा मारा और कान में टुई की साउंड आ रही है, तब इस तरह की साउंड डिजाइन यहाँ पर की जाती है। तो एडिसन से आप कोई भी साइन वेव, सौ वेव अलग अलग तरह की जनरेट कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से, अपने आ, कोई भी पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी जो आपको चाहिए। अगर आप सब बेस चाहते हैं, अच्छी बेस लाइन बनाना चाहते हैं, एट ओ एट बनाना चाहते हैं, जैसे ये एक हमने एट ओ एट यहाँ पर बनाई थी, तो आप 50 हर्ट्ज, 60, 70, 40 हर्ट्ज ये ले सकते हैं। अगर आप इस तरह की बनाना चाहते हैं तो 6000, 7000, 8000, वो आपके टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। अब हम एडिसन का एक तीसरा कूल फीचर देखने वाले हैं। हम यहां जाते हैं और इधर मैं गया वोकल्स, ओके।
Give me jump,
ओके, यहाँ रखा, ठीक है। यहाँ क्लिक किया, एडिट सैंपल, आपके सामने सैंपल आ गया है। मैंने सिर्फ इतना सा सिलेक्ट किया है बीच में से और ये उठा के यहाँ रख दिया। आप देख रहे हैं ये सेक्शन मेरे पास आ गया है। राइट क्लिक, पियानो रोल। आप देख रहे हैं आप क्या चीज़ बन गई है यहाँ पर। आपने डीजे स्नेक के बहुत सारे गाने सुने होंगे, आजकल ये चीज़ बहुत चल रही है। एक वोकल को लेके उसे चॉप कर दिया जाता है और ऊपर नीचे पिच किया जाता है, ये इस तरह से किया जाता है। अगर आपको नहीं पता मैं फिर से बता देता हूँ। ये रिमूव, ये भी रिमूव, कोई और वोकल लेते हैं।
We need a And we and we and we and we
ये हमने लिया, ओके। यहाँ किया क्लिक, यहाँ किया एडिट सैंपल, कुछ भी जो आप काटना चाहें।
And we
ओके, ये सारा किया सिलेक्ट, डिलीट, ये भी कर दिया डिलीट।
N N N N
ये पकड़ा, यहाँ ले आए, इसका नाम क्या है, V O C push it hash two, V O C push it hash two, ठीक है। पैटर्न चेंज किया, right click, piano roll, C five पे इसकी ओरिजिनल साउंड होगी।
N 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
तो आप देख रहे हैं एडिसन के साथ आप कितना कुछ कर सकते हैं। आप उससे नॉइज रिमूव कर सकते हैं, रिवर्स रिवर्ब जैसे इफेक्ट डाल सकते हैं। फिर हम 808 बनाते हैं, अ, 808 ट्रैप साउंड हो गई या हिप हॉप हो गई जिसमें बेस आ रही है किक के साथ, वो चीज़ बना सकते हैं। इस तरह की हम साउंडें बना सकते हैं। ये देखिए, अ,
N N N N N N
double click, control A, pitch ऊपर ले गया। इस तरह के इफेक्ट्स बन सकते हैं। तो आप एडिसन के साथ और भी बहुत कुछ कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर रिकॉर्ड का बटन दबाते हैं तो ये बहुत सारी ऑप्शंस पूछता है। मैं हमेशा प्रेफर करता हूँ एवरीथिंग, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जो भी आप रिकॉर्ड करें उसे एडिसन के अंदर आप एडिट भी करना चाहते हैं तो आप audio into Edison audio editor recorder इस पर क्लिक करेंगे तो वो एडिसन के अंदर रिकॉर्ड होनी शुरू हो जाएगी। प्रोडक्शन या इस पूरे कोर्स के रिगार्डिंग कोई भी आपकी क्वेरी हो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। ये मेरा यूट्यूब चैनल है, YouTube dot com slash Dev music, आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। मेरा Facebook page Facebook dot com slash Dev next level, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं कोशिश करता हूँ 24 घंटे में सबका रिप्लाई करूँ। और ये है मेरा, अ, SoundCloud dot com slash Dev next level, यहाँ भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और मेरी साउंड सुन सकते हैं। तो ये थे एडिसन के कुछ कूल फीचर। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए Dev from Drishtikon productions signing out. नमस्ते।